Hello everyone, this is doctor Anjali Srivastava. मैं डॉक्टर अंजलि श्रीवास्तव और ये मेरा यूट्यूब चैनल Adarshalaya. इसके पहले की वीडियो में हमने देखा था, हमने, हम देख रहे हैं primitive chordates and their affinities, जिसमें सबसे पहला चैप्टर है Hemichordata. Hemichordata के जनरल कैरेक्टर्स एंड क्लासिफिकेशन कल हम कर चुके हैं। आज हम इसके Affinities के बारे में देखेंगे। दिस, दिस affinity पोर्शन हम अभी देखने जा रहे हैं। General characters and classification we have seen, ये जिसमें हमने सब देख लिया था, बहुत सारे इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस देखे थे, इनके इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स देखे थे, कितने इनके इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं वो सारे देखे थे। और आज हम देखने जा रहे हैं Affinities ऑफ Hemichordata. Affinities में आप सब जानते हैं, एफिनिटी में हम पढ़ते हैं इनके जो, अ, असेंडेंट्स एंड डिसेंडेंट ग्रुप्स हैं, जो आगे के इवोल्यूशनरी ट्री में आगे के जो, अ, ग्रुप्स हैं और, अ, पीछे के जो ग्रुप्स हैं उनके साथ इनका अलायंस। ये जो हेमिकॉर्डेट ग्रुप्स हैं, तीन, अ, important groups, अ, Pterobranchia, Enteropneusta, then, uh, the third class we have seen Planctosphaeroidea and Graptolitha. ये जो क्लास 3 एंड क्लास 4 हैं इनका, अ, ये हम पहले भी देख करके आ रहे हैं। क्लास 4 तो बिल्कुल ही एक्सटिंक्ट है, कुछ फॉसिल रिकॉर्ड्स ही हैं वो भी बहुत इनडिस्टिंक्ट हैं, बहुत, अ, फेडेड हैं। और, अ, प्लैंक्टोस्फेरॉइडिया के बारे में भी बहुत ज़्यादा, अ, अ, मालूम नहीं है, कुछ larval forms ही इनके डिटेक्ट किए गए हैं। तो हम बेसिकली आगे जो हम देख रहे हैं affinity ऑफ Hemichordata, वो बेसिकली बेस्ड होंगे एंट्रोपन्यूस्ट एंड टीरोब्रैंकिया। टीरोब्रैंकिया का बहुत ज़्यादा phylogenetic, phylogenetic इंपॉर्टेंस है, क्योंकि बहुत सारे साइंटिस्ट ये मानते हैं कि टीरोब्रैंकिया एग्जैक्टली, अम, Hemichordata का, अ, मेन ब्रांच नहीं हो करके वो एक साइड ब्रांच हो सकता है, जिससे कि Hemichordata का मेन ग्रुप जो है एंट्रोपन्यूस्ट, जो सबसे बड़ा क्लास है, वो डेराइव हुआ हो सकता है। सो एनीवे, अभी हम आगे इसको Affinities ऑफ Hemichordata देखते हैं, पोजीशन देखेंगे इनके Affinities किन किन ग्रुप्स के साथ हैं। मेनली Chordata के साथ हैं, Annelida के साथ हैं, echinodermata के साथ हैं। फिर, अ, जो प्रोटोकॉर्डेट्स हैं Urochordata एंड cephalochordata से डेफिनेटली थोड़ा उनके रिजेम्बलेंसेस, अ, देखेंगे। और बात इसके बाद B.Sc के स्टूडेंट्स के लिए चाहे ये Affinities, अ, डिफरेंट ग्रुप्स के साथ देख करके एक हम डिस्कशंस कंक्लूजन ड्रॉ कर ले सकते हैं, but Systemic position and phylogeny पर भी हम थोड़ा डिस्कस कर लेंगे M.Sc के स्टूडेंट्स के लिए। M.Sc का आंसर के लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर होगा। Systemic position कहाँ पे इवोल्यूशनरी ट्री में एग्जैक्ट पोजीशन Hemichordata का होना चाहिए, जो थोड़ा तो हम देख चुके हैं जब हम ओरिजिन ऑफ Chordates देख रहे थे कि एक कॉमन ड्यूट्रोस्टोम एंसेस्टर से ये different groups different divergent lines पर अराइज किए हैं, वो हम देखते हुए आए, इसलिए हम phylogeny and systematic position just slides में आपको पॉइंट मैंने दे दिए हैं नोट्स के लिए, आप नोट्स अपना उनसे बनाइएगा। वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है, बहुत कोशिश करके भी मैं शॉर्ट नहीं कर पा रही हूँ, तो इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि हम थोड़ा आज विद इन थर्टी मिनट्स ख़त्म करें इसको। एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगी, जब मैं आज ये आपका वीडियो को रिलीज़ कर रही थी, पिछला वीडियो, तो मैंने देखा कि इसके पहले भी जब मैंने मार्च में ये यूट्यूब चैनल शुरू किया था, तब भी मेरा एक क्लास है characters classification of protochordates and affinity of Hemichordata, वो M.Sc का सेमेस्टर सेमेस्टर वन का तब का सिलेबस के हिसाब से था जो M.Sc की लड़कियों ने भेजा था। अब थोड़ा उसमें मॉडिफिकेशंस आ गया है। तो वो एक तो वो लिमिटेड वो लाइव क्लास का रिकॉर्डिंग है, आप उसको भी देख सकते हैं, और उसमें Hemichordata बिल्कुल ही लास्ट में बिल्कुल एक स्लाइड में डिस्क्राइब किया हुआ है। वो पूरा Protochordata, Hemichordata, Urochordata and cephalochordata का कंबाइंड स्टडी है। तो that also may help you बहुत सारा आपको। तो मैं आपको आगे इसके ऊपर लिंक दे दूंगी, आप लिंक से उसको देख लीजिएगा। जो पिछला क्लास है वो भी आपके लिए काफी मददगार साबित हो सकता है। So let us come start. हमने Hemichordata का कैरेक्टर्स बहुत डिटेल में देख लिया है, एक एक सिस्टम देख लिया है। तो अब मैं यहाँ पे ये यहाँ से मैं शुरू कर रही हूँ, बट इसमें जो इतने सारे जो डायग्राम्स मैंने दिए हुए हैं, बेसिकली ये डायग्राम्स ये इसलिए यहाँ पे दे दिए हैं कि जब मैं हम आगे देखेंगे, डिस्कस करेंगे Affinities ऑफ Hemichordata, जैसा मैंने पहले बताया, बेसिकली मेन तीन ग्रुप्स के साथ इनका बहुत ज्यादा अलायंस Affinities में हम डिस्कस करते हैं, Annelida के साथ, echinodermata के साथ और Chordata ग्रुप के साथ। Chordata ग्रुप के साथ तो इनको पहले प्रोटोकॉर्डेटा ग्रुप में रखा ही गया था और यही माना गया था कि echinodermata से प्रोटोकॉर्डेटा ग्रुप इवॉल्व हुआ होगा, जिसमें सबसे पहले Hemichordata, तब Urochordata, तब cephalochordata और तब cephalochordata से वर्टिब्रेटा ग्रुप अराइज किया होगा, जिसमें एग्नाथा ग्रुप में ऑस्ट्राकोडर्म है, साइक्लोस्टोम्स हैं जिनमें पेट्रोमाइजोन्शिया एंड मिक्सिनॉइड है, और ग्नाथोस्टोमाटा में वर्टिब्रेट्स आते हैं जो फिशेस से शुरू होते हैं, fishes, amphibia, reptilia and mammal. तो ये इवोल्यूशनरी ट्री है जिसको अब बहुत सारे मॉडिफिकेशंस इसमें आ चुके हैं, इतना सीधा साधा इवोल्यूशन नहीं है। So affinities of Hemichordata, Hemichordata का इवोल्यूशनरी ट्री में Hemichordata से पहले किन किन ग्रुप्स के साथ अलायंस है, किन के साथ इनका सपोज किए गए हैं, असम्पशंस हैं किन ग्रुप से ये इवॉल्व हुआ होगा, किन ग्रुप को ये इस ग्रुप ने इवॉल्व किया होगा, that is ascendants and descendants, lineages. ये इसीलिए मैंने इस वीडियो के शुरू होते ही क्लैड्स के बारे में थोड़ा बताया था, लीनिएजेस के बारे में बताया था, और वैसे भी हम clad, cladistic system origin of chordates में, Chordate डाइवर्सिटी में बहुत पहले भी देख चुके हैं, आप प्ले लिस्ट से वो सब देख सकते हैं। So let start affinities of Hemichordata. The position of Hemichordata in the scheme of classification of animal has been very much controversial. History अगर थोड़ा सा देख लें, 1814 में Sedgwick and Huxley suggested affinity of Enteropneusta. Enteropneusta को ही जैसा अभी मैंने बताया कि मुख्य रूप से Hemichordata माना जाता है। टीरोब्रैंक को अभी हम आगे देखेंगे कि टीरोब्रैंक को एंसेस्टर ऑफ Hemichordata भी बहुत साइंटिस्ट मानते हैं। With the vertebrates, and it was in 1885 that Bateson considered this group as a subphylum of phylum Chordata. Phylum Chordata का subphylum की तरह बेटसन ने इसको 1865 में एक प्लेस दिया Hemichordata को। Then Metchnikoff in 1865 stated Enteropneusta had been certain affinities with Echinodermata. Metchnikoff ने फिर Echinodermata के साथ इनकी affinities establish की। Sprengel in 1893 show relationship of Enteropneusta with Annelida. Annelida के साथ जब हम characteristics पढ़ रहे थे तो हमने देखा है कितने सारे characteristics, वैसे भी ये वर्म लाइक एनिमल है तो Annelida से बहुत ज्यादा रिलेटेड है, larval forms echinodermata से बहुत ज्यादा रिलेटेड हैं, और कॉमन जो बेसिक Chordate characters पाए जाते हैं उनको भी Hemichordata में माना गया था, जो अब बहुत मॉडिफाइड हो चुका है। फाइनली आज के दिन में Hemichordata को अनडाउटेडली एक नॉन कॉर्डेटा डाइवर्ज ग्रुप, एक Phylum की तरह बना दिया गया है। ना वो echinodermata में है ना वो प्रोटोकॉर्डेटा में है। So that we will discuss in when we will do the systematic position. Now the, this, uh, affinity of Hemichordata का सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है, क्योंकि इवोल्यूशनरी हिस्ट्री में ये जानना मॉलिकुलर, uh, बेसिस पर और बायोकेमिकल रिएक्शंस जो हम इसके पहले जब हम देख रहे थे एंसेस्ट्री ऑफ Chordate, उसमें हम molecular basis and biochemical basis consider कर चुके हैं। उसके बेसिस पर भी ये देखा गया है कि hemichordates they have definitely certain relationship in the ancestry of Chordata, भले ही वो एक डाइवर्जेंट ग्रुप में अब रखे गए हों। The name Hemichordata is however retained for the group because it suggests that its members are related to chordates, that is they are half or part of chordates. But इस ये भी कंट्रोवर्शियल हो चुका है क्योंकि बहुत सारे साइंटिस्ट इसमें वैंडर हॉस्ट, डायडॉफ, मार्शस एंड हाईमैन, इन्होंने Phylum Chordata से ही बिल्कुल अलग कर दिया है Hemichordata को और एडिलोकॉर्डेटा करके एक अलग ग्रुप बनाया है, वो भी हम आगे सिस्टमेटिक Chordata में देख लेते हैं। So this is the history of the affinities of Hemichordata. Now let us start with affinity of Chordata. सबसे पहले affinities of Hemichordata with Chordata. Chordate group के साथ क्या-क्या इनकी सिमिलैरिटीज हैं, क्या-क्या डिसिमिलैरिटीज हैं। Affinities में हम ये पढ़ते हैं, जिस ग्रुप के साथ इन, अ, किसी ग्रुप की एफिनिटी पढ़ेंगे, पहले उनके साथ Affinities क्या है, सिमिलैरिटीज क्या है, डिफरेंसेस क्या है एंड यूनिक कहाँ पे स्टैंड करता है वो ग्रुप। तो affinities with Chordata, it has been first explained by Bateson in 1887. He included Hemichordata in phylum Chordata. Since then, a close relationship has been acknowledged. ये Hemichordata का एंट्रोपन्यूस्टा का स्ट्रक्चर हम देख चुके हैं। एंट्रोपन्यूस का जो स्ट्रक्चर, इंटरनल स्ट्रक्चर यहाँ पे हम देख लेते हैं, जस्ट इसीलिए मैंने ये स्लाइड एक रखा है एग्जाम्पल्स के लिए, जिसमें के basic chordate characters had been described as this is the pharyngeal gill slits basic form में प्रेजेंट है। uh, आज के दिन में यही only characters, chordate characters in their basic typical form अब पाए जाते हैं, वो भी एंट्रोपन्यूस्ट में ही। जो दूसरा मेजर ग्रुप है, लार्जर क्लास है टीरोब्रैंकिया, इसमें भी existence of typical pharyngeal gill slits question mark है। यहाँ पे pharyngeal gill slits की तरह का टिपिकल pharyngeal gill slit के फॉर्म में गिल स्लिट्स नहीं प्रेजेंट है। तो ये पहला कैरेक्टर हो गया। दूसरा कैरेक्टर है proboscis में प्रेजेंस ऑफ stomochord. ये जो stomochord है, इसी को पहले notochord से, ये स्केलेटल सपोर्ट के लिए इसी को पहले notochord की तरह माना गया था, but embryonic developmental studies clearly show कर चुके हैं कि एंडोडर्मल ओरिजिन भी हम इसको एग्जैक्टली नहीं कह सकते, क्योंकि डर्मिस का प्रेजेंस भी ट्रिप्लोब्लास्टिक लेयर है, बट एपिडर्मिस सिंगल लेयर है, उसके बाद मीजोडर्म ही स्प्लिट करके दो लेयर पेरिटोनियल लेयर बना रहा है। डर्मिस का प्रेजेंस को अंडर क्वेश्चन मार्क है Hemichordata में। तो stomochord को माना जाता है कि जो एलिमेंट्री कैनाल है, फेरिंजियल रीजन है, इसके buccal diverticulum के रूप में दिस बक, ये जो एलिमेंट्री कैनाल का बक्कल एक डाइवर्टिकुला के रूप में ये स्ट्रक्चर है, which is आर, जो आर्केंटेरॉन से डेवलप हुआ है, गैस्ट्रुला का आर्केंटेरॉन जो गट में डेवलप होता है उसी के एक पाउच की तरह ये डेवलप हुआ है। तो ये notochord किसी तरह से नहीं है, ये व्यू अब कंप्लीटली रिजेक्टेड है। तो ये व्यू खत्म हो गया। तीसरा जो है डोर्सल नर्व कॉर्ड, वो भी बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल हो चुका है अब, क्योंकि it has been clearly shown कि डोर्सल नर्व कॉर्ड तो प्रेजेंस है ही, बट इसके साथ साथ एक वेंट्रल नर्व कॉर्ड का भी एग्जिस्टेंस है। echinodermata की तरह ये proboscis के रीजन में दो गैंग्लियन की तरह के स्ट्रक्चर्स हैं, जिनसे एक डोर्सल नर्व कॉर्ड एक वेंट्रल नर्व कॉर्ड अराइज करता है और ये यूनाइट करते हैं, इनसे गैंग्लियन निकलते हैं और ये एक्सॉन के थ्रू कनेक्टेड होते हैं। तो इस तरह से एक intra epidermal nerve plexus exactly like the echinoderm nervous system पाया जाता है। तो इसलिए ये तीनों ही कैरेक्टर अब रिजेक्ट किए जा चुके हैं except for gill slits. Gill slits का तो प्रेजेंस है। So these the basic differences, basic resemblances rather of chordate resemblances are now under question mark, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क हो गया। So fundamental chordate characters, notochord, central nervous system and pharyngeal gill clefts को बेटसन ने प्रेजेंट बताया था। The structure and function of pharynx and branchial apertures are similar to those of Cephalochordata and Urochordata, and origin of coelom is similar. Yes, ये एक जरूर है structure, origin of coelom and Deuterostomata, that is जब ब्लास्टोल ब्ला, ब्लास्टुला का में ब्लास्टोपोर बनता है तो ब्लास्टोपोर पहले एनस में डेवलप होता है। तो Hemichordata का cephalochordata, Urochordata और कॉर्डेटा के साथ एक जो कॉमन ग्रुप बनाया जा सकता है जिसको हम कहते हैं deuterostome common ancestor ancestral stock, जिससे echinodermata भी निकला है। Non-chordata ग्रुप में echinodermata, Deuterostoma, echinoderm are the deuterostomes and then are the proto and true chordates. ये सारे ड्यूट्रोस्टोम्स हैं। पहला एक ये रिजेम्बलेंस है जिसमें Hemichordata भी स्टैंड करता है, और दूसरा सीलोम का नेचर, Enterocoelomic Coelom. ये हम ये भी हम देख चुके हैं पहले। शाइजोसीलोमिक सीलोम होता है जिसमें mesocoel स्प्लिट करके बनाता है, जो हायर Non-chordates में पाए जाते हैं, और Chordates में और Hemichordata से अगर इक्विवेलेंट कैरेक्टर्स माना जाए तो Enterocoelomic Coelom, that is जो गट हैं उसके पाउचेज निकलते हैं और वो पाउचेज फ्यूज करके coelom जब बनाते हैं तो that is called as enterocoelomic coelom. ये Enterocoelomic Coelom पाया जाता है Hemichordata में, exactly like the true chordates. Protochordata, Urochordata में तो सीलोम का पोजीशन एडल्ट में बहुत ही अंडर क्वेश्चन है, बट cephalochordata में काफी हद तक है और ट्रू Chordates में पाया जाता है। तो that is greater support in the of the view that hemo, hem, hemichordates have some affinity with the chordates. Then buccal diverticulum of stomochord or hemichordate has been regarded as equivalent to notochord, but ये अब theory बिल्कुल ही rejected हो सकी है, हो चुकी है। Modern worker of Hemichordata do not accept this idea, have raised many objections. That is, buccal diverticulum is hollow evagination of anterior wall of buccal cavity. तो ये हम पहले ही देख चुके हैं कि buccal diverticulum है, ये stomochord इसको हम कह सकते हैं, notochord नहीं कह सकते हैं। अब buccal diverticulum को notochord क्यों नहीं मान सकते हैं, इसके सपोर्ट में बहुत सारी थियरीज दी गई हैं। तो ये आप अपने नोट्स में आप यहाँ से ले सकते हैं। proboscis के तक ही है, क्यों, ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है कि ये stomochord सिर्फ proboscis रीजन में प्रेजेंट है, जबकि notochord तो throughout the length of the body present होना चाहिए, क्योंकि it is considered कि ये स्केलेटल सपोर्ट के लिए बना हुआ है। इसके अलावा भी मेजर डिफरेंसेस हैं Hemichordata के। Superficial position in contact with epidermis, epidermis single layer का होता है Hemichordata में, जबकि Chordates में Hemichordata हायर हाईएस्ट हमारा जो ग्रुप है मैमेलियन ग्रुप या जिसको ट्रू वर्टिब्रेट्स कहते हैं, उनमें तो एपिडर्मिस पाँच लेयर में बटा हुआ होता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है इन the, ये एक रिप्रेजेंटेशन मिला है जिसको आप यहाँ से पॉइंट्स वाइज ले सकते हैं। Classification, evolutionary significance includes vertebrates found only in marine habitat, only suspension feeders, सिर्फ ये सस्पेंशन फीडर्स हैं, जबकि Chordates सब तरह से के different type of gill feeders भी होते हैं। Position of main ventral nerve cord and a dorsal nerve cord. ये डोर्सल नर्व कॉर्ड तो Chordate कैरेक्टर हो गया, पर ये नेवर वेंट्रल नर्व कॉर्ड क्या है, ये तो बिल्कुल ही Chordate कैरेक्टर नहीं है। तो ये सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्शंस रेज किए गए हैं in in not support of, और that is difference बताने के लिए कि हेमिकॉर्डेट Chordata में नहीं आ सकता। Presence of a circumcentric nerve ring, nerve ring and collar cord, it is solid, जबकि Chordate नर्व कॉर्ड हॉलो है as found in true chordates. So these are the differences. Thus, invertebrate features of nervous system outweigh its chordate character. Chief link between Hemichordata and chordate lies in pharynx and gill clefts. So basic बेसिक सिमिलैरिटी सिर्फ pharyngeal gill slit के ही लेवल पे पाया जाता है, वो भी टीरोब्रैंक में नहीं, वो एंटरोपन्यूस्ट में ही टिपिकल फॉर्म में पाए जाते हैं। So these are certain, this is the affinity with, और जो मेन पॉइंट्स हैं अपने नोट्स के लिए आप स्लाइड से ले सकते हैं। Now this Hemichordata का, सो इसलिए ऑन these basis ये Chordate Affinities, Chordate से इनका अलायंस, Chordate ग्रुप में इनका रखना काफी हद तक डिस्कार्डेड है। कुछ और मेन डिफरेंसेस हैं। Chordates coelomic रीजन्स का कॉरेस्पॉन्डेंस में बहुत अलग तरह का है, सर्कुलेटरी एंड नर्वस सिस्टम अलग तरह का है। No post anal tail, this is another very important difference, कोई पोस्ट एनल टेल नहीं है। बॉडी जो है इसकी पूरी माउथ से जहां से शुरू होती है एंट्रोपन्यूस्ट की, इनकी जो यहाँ, यहाँ पे माउथ है और एनस यहाँ पे एकदम टिप ऑफ द टेल पर है। टेल रीजन तो है ही नहीं। The body is divided into proboscis, collar and trunk, और trunk जहां पर एंड होता है that is, uh, at the tip of that trunk, um, anus is present. So ये भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस, uh, ऑब्जेक्शन है, uh, it's, uh, alliance with the chordate. So chordate, uh, affinity completely reject हो चुका है। Then the, uh, then the another group affinity with Rhyncocephalia. अब इ-, इसके बाद बहुत सारे छोटे-छोटे ग्रुप्स जो लोफोफोरेट्स कहे जाते हैं, जो चूंकि ये filter फीडर्स हैं, सस्पेंशन फीडर्स हैं, ये अपने टेंटेकल्स की सहायता से फूड को सीलिया या टेंटेकल्स की सहायता से, जो कि बहुत ज्यादा डेवलप्ड नहीं है, सीलियरी हेयर की तरह डेवलप्ड है, उनकी सहायता से ये फूड में करंट पैदा करते हैं और स्ट्रेनर की तरह, जाली की तरह उन सीलिया की सहायता से वो फ-, अपना खाना, अपने, अ, मतलब का खाना छान करके, अ, एनगल्फ करते हैं। तो उसके बेसिस पर इनको कोशिश की गई दूसरे नॉन Chordate ग्रुप्स के साथ इनका रिलेशनशिप बनाने का, जिनमें एक है Rhyncocephalia, दूसरा है ये माइनर फाइला में काफी सारे ग्रुप्स हैं, Rhyncocephalia, नेमरटाइंस, Rhyncocephalia और नेमरटाइंस भी इनको कहते हैं, देन फोरोनिडा, देन pogonophora, जो लोफोफोरेट्स ग्रुप होते हैं, ये हमने ओरिजिन ऑफ Chordate के समय भी देखा था। जो, अ, सीलियरी फीडर्स हैं वो lophophore की तरह का स्ट्रक्चर, जिनमें जिस, ये टेंटाकल्स इस तरह से फैले रहते हैं और एक सर्कुलर रिंग की तरह के स्ट्रक्चर, अ, जिन-, जिसमें जो, अ, खुलता है माउथ में, तो ये स्ट्रक्चर को कहते हैं lophophore. और इस तरह का फीडिंग एपरेटस जिनमें भी होता है उनको लोफोफोरेट ग्रुप में रखा गया है, जिसमें Rhyncocephalia या नेमाटाइंस आते हैं, फोरोनिडा आते हैं, लोफोफोर्स आते हैं, पोगोनोफोर्स आते हैं। अ, लोफोफोरेटा तो पूरा ग्रुप ही है।
तो Rhyncocephalia का नेमाटाइन से this is the basic structure of a nemertine, जिसमें आप देख सकते हैं कि बैलेनोग्लॉसस से काफी सारे रिजेम्बलेंसेस हैं। सेंसरी पैपिली है आगे की तरफ, नर्व कॉर्ड है, स्टमक है, रिंकोसील है। The coelom is but very peculiar type, rhynchocoel, intestine, anus, but सबसे बड़ा इन ऑल दीज ग्रुप्स। अब एक एक पॉइंट हम डिस्कस नहीं करते हैं, एक एक पॉइंट आप यहाँ से लीजिए। ना Rhyncocephalia एक्सेप्टेबल है, ना फोरोनिडा एक्सेप्टेबल है, ना pogonophora एक्सेप्टेबल है, क्योंकि ये सारे ग्रुप्स एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में बेसिकली बिल्कुल रिजेक्टेड हो चुके हैं। इनका जब डेवलपमेंट हुआ है, they are all protostomic, that is जब ब्लास्टोपोर पहले इनमें माउथ में डेवलप होता है, they are not at all deuterostome. और ये एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है कि Echinodermata, Hemichordata, Urochordata, Cephalochordata and all chordates are deuterostomic, whereas these groups, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Rhyncocephalia, Phoronida, these minor phyla, they are all protostomic groups. So बहुत सारे ग्रुप में सीलोमिक कंडीशन भी शाइजोसील है Annelida में जैसे, बट pogonophora में Enterocoelomic Coelom प्रेजेंट है, बट इनका जो डेवलप, जो डेवलपमेंटल कंडीशन है, that is they are the protostomic in nature in embryonic conditions. और उसके अलावा भी जो मेजर डिफरेंसेस हैं वो आप यहाँ से ले सकते हैं। Protocoelomic nephridial coelomoducts, lacking of alimentary canal, then, uh, uh, in Rhyncocephalia, unicellular glands, ectodermal nervous plexus, feeding burrowing habit. So these are the basic differences जिसके बेसिस पर रिजेक्ट हो गया। फोरोनिड्स के साथ resemblances with, uh, resemblances a similar nature of epidermal nervous system, divert, uh, gastric diverticula को buccal diverticula या notochord से कंपेयर किया गया, ciliary band, uh, ciliary feeder, suspension feeder, uh, का रिजेम्बलेंसेस था, बट सीरियस ऑब्जेक्शंस थे, pharyngeal gill slits absent, paired nephridia absent, then developmental differences जो हमने बताया, प्रोटोस्टोमिक बेसिक डिफरेंस, इन बेसिस पर ये डायग्राम्स मैंने दे दिए हैं। And now hemichordates with invertebrate chordates. This is Cephalochordata and this is Urochordata. This is, these two groups are hemichordata. This is Enteropneusta, this is Pterobranch. Now affinities with Urochordata. Urochordata तो हम पहले भी देख करके आ रहे हैं ओरिजिन ऑफ Chordata में। Urochordata का जो एडल्ट फॉर्म है ये तो बिल्कुल ही रिजेंबल नहीं करता, ना तो इसमें कोई बेसिक टिपिकल Chordate कैरेक्टर दिखाई देता है, ना ये Hemichordata से या अदर किसी भी Chordate ग्रुप से रिजेंबल करता है। बट इसका जो लार्वल फॉर्म है, सीडियन फॉर्म या tadpole form, that can be compared with the worm like structure to some extent, जिसमें कि Chordate characters प्रेजेंट हैं, notochord, nerve cord and pharyngeal gill slits. But this theory has been again rejected. सबसे ज्यादा two groups differ in all other aspects except for these three characters: branchial apparatus, development of central part of nervous system and feeding mechanism. बस यही तीन characteristic सिमिलैरिटीज हैं यूरोकॉर्डेट के साथ। फिर सिफेलोकॉर्डेट के साथ भी branchial apparatus, coelomic sacs, coelom हमने देखा है पांच चेम्बर्स पाए जाते हैं बेलेनोग्लॉसस में, तो कुछ सीलोमिक सैक्स का पोजीशन जो इसमें प्रेजेंट है सिफेलोकॉर्डेटा में वो होमोलॉगस माना जा सकता है, इक्विवेलेंट माना जा सकता है बेलेनोग्लॉसस से, but basic differences, unsegmented muscle fiber, mode of development, these uh, are the serious objections of putting this, these hemichordates with Urochordata and Cephalochordata in a group Protochordata. Now, another very important uh, affinities have been studied their uh, hemichordate uh, affinities with Annelida. Annelida के साथ तो हमने देखा ही है, इनके स्ट्रक्चर वाइज हम आप यहाँ से ही देख सकते हैं, अर्थवॉर्म से इनका बहुत सारे रिजेम्बलेंसेस हैं, बॉडी में एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी में है, सिफिलाइजेशन में, सॉरी सिफिलाइजेशन नहीं, यहाँ पे तो सवाल ही नहीं उठता अभी, मेटामराइजेशन, मेटामरिक सेगमेंटेशन में या मेटामराइजेशन में आ, भी बेसिकली लुक्स में morphologically they are looking likewise, but metamerism is not as true as in Annelida. उसके अलावा सबसे सीरियस ऑब्जेक्शन तो है protostomic and deuterostomic mode of development, जिसके बेसिस पर बहुत सारे रिजेम्बलेंसेस हैं। इवन इनका larval फॉर्म जो है, ये larval फॉर्म इनका एकाइनोडर्म के साथ भी रिजेंबल करता है और एनेलिड का ट्रोकोफोर लार्वा के साथ भी इनके बहुत रिजेम्बलेंसेस हैं। दिस इज द बेलेनोग्लॉसस का टॉर्नेरिया लार्वा और ये Annelida का ट्रोकोफोर लार्वा है, जो फर्स्ट स्टेज लार्वा। फिर ये और दो तीन स्टेजेस में वेलिगर लार्वा में चेंज होता है, फिर एडल्ट में बदलता है, वो अलग चीज है। वेलिगर लार्वा से इसका बहुत रिजेम्बलेंसेस नहीं है, बट जो फर्स्ट स्टेज ट्रोकोफोर लार्वा है इससे इसके सीलियरी बैंड्स एंड गट का पोजीशन काफी कुछ रिजेम्बलेंसेस आप यहाँ देख सकते हैं, दोनों में काफी कुछ रिजेम्बलेंसेस हैं, बट बहुत सारे डिफरेंसेस भी हैं। So this was the, these are, let us see some characters, important annelid Affinities क्या क्या माने गए हैं। Sprengel in 1893 suggested relationship of Hemichordata and Annelida. इसमें रिजेम्बलेंसेस हैं बहुत सारे। General body form, collar of Balanoglossus resembles with clitellum, एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है Annelida का क्लाइटेलम। अगर आपको याद होगा तो अर्थवॉर्म आप लोग ने प्रैक्टिकल्स में भी किया होगा, जो फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन सेगमेंट काफी हार्ड हो जाता है, क्यूटिकल बहुत ज्यादा वहाँ डिपोजिशन हो जाता है और क्लाइटेलम बनाता है जिसको जो काफी कुछ रिजेंबल करता है with the collar part of the Balanoglossus. Then general body form, burrowing habit of tubicolous form, ये these are the characters as we have seen यहाँ पे, as I have told you, ये बरोइंग, ये जिस तरह से ये बरो बना करके रहता है ये बेलेनोग्लॉसस यूट्यूब का, एग्जैक्टली इसी तरह का हैबिटेट पाया जाता है अर्थवॉर्म और कुछ और एनालिड्स का। वो भी अपना बरो बना करके इस बरो में लाई करते हैं। हालाँकि सस्पेंशन फीडर्स नहीं है एनालिड्स, जबकि suspension feeder with the help of filter feeding mode of feeding show करते हैं दीज। हालांकि फिर भी फिर इसमें कंट्रोवर्सी आएगी क्योंकि पॉलीकिट्स कुछ हद तक they show they they show some type of ciliary arm feeding. तो and then another resemblance is this casting. Earthworm के का भी एग्जिस्टेंस खेतों में उनकी कास्टिंग से पहचाना जाता है और इस तरह की फीकल कास्टिंग, तो ये फीकल कास्टिंग यू ट्यूब में रहना, mode of habitat, these are the characteristics that resemble uh, with the annelid showing annelidan affinities. Uh, the Balanoglossus and Prostomium of earthworm are similar and both are pre-oral. Vascular system, blood circular system, ये जब हम कल स्ट्रक्चर देख रहे थे तब हमने देखा था, काफी रिजेंबल करता है क्लोज टाइप ऑफ। फिर हम फिर यहाँ पे कंट्रोवर्सी आती है कि जो वेंट्रल वेसल है, जो एंटीरियर कलेक्शन करते हैं, उनका एग्जिस्टेंस और उनका ओपनिंग एक साइनस स्पेस में वो ओपन सिस्टम को रिप्रेजेंट करता है, और जो डोर्सल ब्लड वेसल है उसका जो सिस्टम है और उसका जो मोड ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है ब्लड का, वो बिल्कुल रिजेंबल करता है Annelida को। तो that is again very controversial. Arthropodan affinity तो बिल्कुल ही डिस्कस नहीं है, बट यही एक पॉइंट है that is open type of circulatory system has been represented in hemichordates to some extent, but basically it is of annelid type with blood flowing anteriorly in dorsal vessel and posteriorly in ventral vessel. Then hemichordate, ये याद रखिएगा, हम मैंने शायद अभी जस्ट उल्टा बोला, डोर्सल वेसल में anterior way of blood flow है और पोस्टीरियर वेंट्रल वेसल में है। Sorry. Now the hemichordate Tornaria larva appears like a modif uh, modified trochosphere or trochophore larva of polychaete worm. Uh, इसमें ओलाइगोकीटा में तो larval फॉर्म नहीं होता है, पॉलीकीटा में होता है। बट बेसिक डिफरेंस सबसे पहला हमने बताया, मैंने जैसे बताया आपको, ये प्रोटोस्टोमिक होते हैं जबकि hemichordate are the deuterostomic forms. तो ये तो बहुत बड़ा डिफरेंस है। देन बायोकेमिकल डिफरेंस ये हम पहले देख चुके हैं, arginine phosphate and creatinine phosphate type of source of energy का जो प्रेजेंस है, दैट इज Hemichordata में दोनों तरह के कुछ हद तक सोर्स ऑफ एनर्जी के फॉर्म्स पाए जाते हैं, जबकि एनेलिड्स में सिर्फ arginine phosphate type of phosphorus phosphagen use किया जाता है एज सोर्स ऑफ एनर्जी। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस हो गया। Larva differ in uh, these two ways. Nephridia present in trochophore larva, absent in Tornaria larva. Preoral coelom found in Tornaria larva, absent in trochophore larva. And trochophore larva में, अब ट्रोकोफोर लार्वा को बहुत सारी जगह ट्रोकोस्फीयर लार्वा भी कहते हैं। ब्लास्टोपोर बिकम्स द माउथ, ये सबसे बड़ा डिफरेंस है प्रोटोस्टोमिक कंडीशंस में। So on the basis of these, this basic difference, biochemical and embryonic developmental basis, uh, annelid affinity को टोटली रिजेक्ट कर दिया गया। Then comes the affinities with echinodermata. ये बहुत दिनों तक ये माना जाता रहा है कि इनका डायरेक्ट जो डेवलपमेंटल phylogeny है that may be considered as, अच्छा ये यहाँ पे नहीं है, नीचे हम देखेंगे, इनकी कॉमन एंसेस्ट्री को मानी गई है काफी समय तक, अब तक भी, अभी भी बहुत सारे साइंटिस्ट मानते हैं कि एक कॉमन ड्यूट्रोस्टोमिक एंसेस्टर एंसेस्टर है जो कि फिल्टर फीडिंग, आर्म फीडिंग है, जो धीरे धीरे कन्वर्ट हुआ है। बहुत सारे डाइवर्जेंट लाइन पर ये टीरोब्रैंक में डेवलप हुआ है, डायरेक्ट लाइन पे ये एंट्रोपन्यूस में डेवलप हुआ है, एंड अनदर डायरेक्ट लाइन पे ये फिर से डेवलप हुआ है, यहाँ पे ये ड्यूट्रोस्टोम है। ये echinodermata एक ग्रुप एकाइनोडर्म में डेवलप हुआ है, एक ग्रुप जिसको एंट्रोपन्यूस्ट या Hemichordata, ट्रू हेमिकॉर्डेट कहता है, कहा गया है, और एक और डाइवर्जेंट ग्रुप को कहा गया है टीरोब्रैंक। तो टीरो, टीरोब्रैंकियाटा, तो इस थ्योरी के हिसाब से एंट्रोपन्यूस्टा और टीरोब्रैंकिया एक Phylum के दो क्लासेस ही नहीं है, टीरोब्रैंक बिल्कुल अनदर ग्रुप है। So these are the controversies. However, let us see Hemichordata Echinodermata के साथ इनके क्या-क्या रिजेम्बलेंसेस हैं। सबसे मेजर रिजेम्बलेंस जो माना गया है that is the presence of the, the Tornaria larva and the Bipinnaria larva. Bipinnaria larva of Echinodermata या ऑरिकुलेरिया लार्वा, इनका स्ट्रक्चर में बहुत ज्यादा रिजेम्बलेंसेस है। सीलियरी बैंड्स में, मोड ऑफ डेवलपमेंट में, गट के डेवलपमेंट में, सीलोम के डेवलपमेंट में, सॉरी, द मेजर डिफरेंस यहाँ पे है। दिस सी टॉर्नेरिया लार्वा के बेस में एक सीलियरी रिंग होता है जिसकी वजह से एक रोटेशनल मूवमेंट से आगे बढ़ता है टॉर्नेरिया लार्वा। वो सीलियरी रिंग यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है बाइपिनेरिया लार्वा में। और दूसरा डिफरेंस, मेजर डिफरेंस है इसका डोर्सल साइड, ये वेंट्रल साइड से यहाँ दिखा रहा है, डोर्सल साइड में एक आई स्पॉट प्रेजेंट होता है टॉर्नेरिया लार्वा में और इससे एसोसिएटेड होते हैं एपिकल प्लेट। इनका एब्सेंस होता है totally in the bipinnaria larva. तो ये एपिकल प्लेट नर्वस सिस्टम से कनेक्टेड माना जाता है, आई स्पॉट प्रेजेंट है। तो ये जो eye spot and sense organs वाला, वाला पार्ट है, this has been found to be completely absent in Bipinnaria या Auricularia larva. But another larval form, Dipleurula larva of Echinodermata, Holothuria का जो लार्वल फॉर्म है, डाइप्लूरुला लार्वा, उस लार्वा में कुछ ट्रेसेस ऑफ आई स्पॉट्स माने गए हैं, जिनके बेसिस पर ये इन्फर किया गया है कि there is a stage between the Auricularia larva and Tornaria larva, जो डाइप्लूरुला लार्वा ऑफ होलोथीरिया है, जो जिसको कंसिडर किया जा सकता है as the ancestral stock, common ancestral stock, जिससे एक लाइन पर एकाइनोडर्म्स डेवलप हुए हैं, modern echinoderms that is crinoid and asteroids, starfish और सी अर्चिन, और दूसरे लाइन पर डेवलप हुए हैं hemichordates, और उन hemichordates से Urochordata, cephalochordata डेवलप हुए होंगे। This was the earlier view जो अब नहीं एक्सेप्टेड है।
So other, uh, resemblances are ciliated band, alimentary canal, both group the blastopore becomes deuterostomic condition जो है वो माना जाता है। Blastopore becomes the larval anus, cleavage and gastrulation follow the same pattern, that is radial and indeterminate type of, uh, development. Radial symmet-, radially symmetrical, uh, cleavage होता है, रेडियल क्लीवेज होता है और इनडिटर्मिनेट मतलब जो ग्रुप्स हैं सेल्स के जो ग्रुप क्लीवेज के बाद बनते हैं वो कोई भी ग्रुप किसी भी फर्दर वो डिटर्मिनेंट नहीं होते हैं कि ये सेल का यही फेट होना है, वो लेटर स्टेज में डिसाइड होता है। Enterocoelomic Coelom का प्रेजेंस है दोनों में, proboscis coelom, mesocoelom, metacoel जैसा कि एकाइनोडर्म्स में होते हैं, protocoel, mesocoel and metacoel, they are comparable with the proboscis coelom, collar coelom and trunk coelom of, uh, um, Hemichordata. Axocoel, hydrocoel and stomatocoel भी इनको कहते हैं। तो these are very much similar. Then heart vesicle of Hemichordata is related to, uh, proboscis coelom as, uh, and is homologous with madreporic vesicle of echinoderm larva, and both structures are closely connected to the glomerulus of Hemichordata. Excretory जो, uh, part है Hemichordata का वो और axial gland of Echinodermata इनको homologous structures माना गया है। Then protein and phosphagen present, ये जो, uh, biochemical evidence that is arginine and creatinine phosphate, uh, source of energy के फॉर्म में दोनों में पाया जाता है और इस तरह से बायोकेमिकली, uh, बायोकेमिकल प्रूफ है echinodermata और Hemichordata के एंसेस्ट्री का। But there are differences that many differences we have seen. सबसे पहला तो आई, uh, आई स्पॉट नहीं है, एपिकल प्लेट नहीं है, telotroch present in Tornaria is absent in Bipinnaria, protocoel is paired in echinoderm while it is unpaired in Tornaria larva. तो सीलोम के कुछ फॉर्म्स जो प्रोटोसीलिया जो proboscis का सीलोम है ये echinodermata में पेयर्ड है जबकि टॉर्नेरिया लार्वा में सिंगल है। Then many embryonic resemblances between Hemichordata and Echinodermata are said to be merely due to convergent evolution due to similar mode of habit and habitat. ये माना जाता है कि दोनों मेरीन हैं, दोनों शैलो, अ, सी वाटर में रहते हैं, उसकी वजह से माना गया है कि अडेप्टिव डाइवर्जेंसी की वजह से ज्यादा सिमिलैरिटीज हैं रादर कि इनकी एंसेस्ट्री सेम हो। The many embryonic resemblances between Hemichordata and Echinodermata cannot possibly accidental or due to convergent evolution. So only infallible conclusion is that two groups are closely related and they arose from a common ancestor. ये माना जाता है कि कोई एक कॉमन एंसेस्टर है, इसी यहीं पे आपको क्लैड्स एंड लीनिएजेस दिखाई देंगे। These are the different clades and इनसे निकले हुए लीनिएजेस हैं जो यहाँ से यहाँ तक ये protochordate sorry non chordate groups हैं, Porifera, Cnidaria, Platyhelminthes, Nemertines, molluscs, annelids, arthropods, and these are all structures, they are the protostomic forms, जबकि Hemichordata and Chordata, they have uh, they are the lineages of certain other clades. So this is the uh, conclusion that above affinities led to conclusion that echinoderms, hemichordates and chordates have arisen from a common ancestral stock that may be Dipleurula larva of the holothurians. ये common ancestral stock हम मान सकते हैं कि कोई एक Dipleurula larva की तरह का स्ट्रक्चर एक ड्यूट्रोस्टोम एंसेस्टर है जिससे कि डिफरेंट डाइवर्जेंट लाइंस पर डिफरेंट ग्रुप्स इवॉल्व हुए हैं और मे बी कि इसी का एक ग्रुप यहाँ पर यहाँ कहीं पे एकाइनोडर्म डेवलप हुआ है। This is the Echinodermata, then this is the Lophophorata, this is Hemichordata and this is Chordata. So ये कॉमन एंसेस्टर यहाँ पे हम मान सकते हैं जिससे कि एक लाइन पर एकाइनोडर्म डेवलप हुआ है, एक लाइन पर लोफोफोरेट्स डेवलप हुए हैं, एक लाइन पर hemichordates एंड एक लाइन पर Chordates डेवलप हुए हैं। So this is the conclusion. Now, on the basis of all these studies, the phylogenetic and systematic position of Balanoglossus may be considered as follows. ये चूंकि phylogeny, phylogeny and systematic position of Balanoglossus, जैसा मैंने आपको पहले बताया कि इतना लंबा चौड़ा डिस्कशन की जरूरत नहीं है और इसमें बहुत सारे फैक्ट्स हम ऑलरेडी देखते हुए आ रहे हैं। Grobben established that echinoderms are derived from pterobranch of Hemichordata. Origin of Chordata जब हम देख रहे थे तब भी इसमें बहुत सारे पॉइंट्स हम देख चुके हैं। तो एक एक पॉइंट इसका अगर हम डिस्कस ना करके ये हम आपको अपने नोट बनाने के लिए छोड़ते हैं। इससे आप फाइलोजेनेटिक पोजीशन डिस्कस कर सकते हैं। हम लास्ट स्लाइड में सिर्फ देख लेते हैं कि phylogeny हम किस तरह से डिस्कस कर सकते हैं। So this is one cladogram showing the relationship of major groups of Hemichordata with other deuterostomes. ये जो Hemichordata है ये अलग, ये कॉमन ड्यूट्रोस्टोम स्टॉक है जहां से स्टेम ग्रुप ऑफ एनिमालिया निकला है। ये क्लेड्स, डिफरेंट क्लेड्स निकले हैं, A B D, these are the clades, जिसमें ए क्लेड से का एक फॉर्म है जीनोटर्बिलिडा एंड एसिलोमोर्फा। These groups are, in groups का पोजीशन भी अभी बहुत क्वेश्चन मार्क में है, एक्सटिंक्ट फॉर्म्स हैं, ये ये तो एक्सटिंक्ट फॉर्म है। इस जीनोटर्बिलिडिया का तो अभी एकदम ही कंडीशन phylogenetic position clear नहीं है। देन अनदर लाइन पर है echinodermata, Chordata and Protostomata या protochordates. This is the stem group. So this is the cladogram showing relationship of major group of Hemichordata with other deuterostomes. This is the, यहाँ पर ड्यूट्रोस्टोम ग्रुप इसको हम मान सकते हैं जिनसे कि ये सारे ग्रुप्स निकले हुए हैं। और ये जो हम बता रहे थे आपको कि, अ, बेटसन ने जो बाद में एक नया, अ, ग्रुप Hemichordata को बिल्कुल ही Barrington, Bateson and some other scientist, Hyman specially, they have objected him, Hemichordata term ही इन्होंने ऑब्जेक्ट करके एडिलोकॉर्डेटा नाम रखा है, as the buccal diverticulum is not considered in any way to the notochord. So rest of the lines you can take from here, from here. बाकी सब हम, अ, जितना मुझे, अ, समझ में आया पढ़ करके मैंने देखा है, ये सारे पॉइंट्स हम वन मोर और लेस डिस्कस कर चुके हैं। Now this is the phylogeny. Again another cladogram is shown here, जो अभी हम देख करके आ रहे हैं। एक कॉमन ड्यूट्रोस्टोम एंसेस्टर है जिसमें एंटेरोसीलोमिक कंडीशन है, मेसोडर्म डेराइव्ड फ्रॉम आर्केंटेरॉन है, mouth not derived from blastopore है, coelom tripartite derived, uh, enterocoelomic coelom है, जिससे एक लाइन पर एकाइनोडर्म्स डेवलप हुए हैं, एक लाइन पर एंट्रोपन्यूस डेवलप हुए हैं, और ये एक कॉमन ग्रुप था प्रीओरल गट डाइवर्टिकुलम वाला ग्रुप, जिससे एक लाइन पर एंट्रोपन्यूस डेवलप हुए हैं और दूसरे लाइन पर टीरोब्रैंक डेवलप हुए हैं, जो together are the two major classes of Hemichordata. अब यहाँ पे फिर कंट्रोवर्सी है कि ये बेसिकली दो एक, अ, Hemichordata के दो ग्रुप हैं। कुछ साइंटिस्ट का कहना है कि ये दो डाइवर्जेंट ग्रुप हैं एंड थर्ड लाइन पर ट्रू Chordate या, अ, डेवलप हुए हैं, जिनसे फिर, अ, डेवलप हुए हैं, अ, ये सिर्फ यूरोकॉर्डेट, सिफेलोकॉर्डेट, प्रोटोकॉर्डेटा में, जिनसे फिर एक ग्नाथोस्टोम्स एंड ग्नाथोस्टोम्स डेवलप हुए हैं। So the, again this is another, uh, cladogram showing deuterostome phylogeny is shown here, and this is here the hemichordate phylogeny. Directly Hemichordata से ही डेवलप हुए हैं। This is the Ambulacraria, uh, Lacaria group, uh, uh, Ambulacraria group से डेवलप हुए हैं, uh, डिफरेंट ग्रुप्स, जिसमें Hemichordata भी है, echinodermata भी है, cephalochordata भी है, Urochordata भी है, वर्टिब्रेटा भी है, या एंट्रोपन्यूस थ्योरी है हेमिकॉर्डेट phylogeny, जिसमें कॉमन एंट्रोपन्यूस, uh, uh, हेमिकॉर्डेट एंसेस्टर है, जिससे कि ये different groups of hemichordates develop हुए हैं। So this is, uh, the details phylogeny and systematics. ये एक जस्ट मुझे मिला तो मैंने यहाँ दे दिया है कि phylogeny का क्या मतलब है, सिस्टमेटिक्स का क्या मतलब है। ये सब हम बार-बार देखते आ रहे हैं। ये बैरिंगटन हाइपोथेसिस हम देख करके आए हैं ओरिजिन Chordate में, इसको भी ये बैरिंगटन्स हाइपोथेसिस को भी हम शो कर सकते हैं। सिस्टमेटिक phylogeny शो करते, अगर हम Hemichordata का शो करते हैं तो जो हमने देखा है एक कॉमन ancestral आर्म फीडर या filter feeder ancestral stock है जो ड्यूट्रोस्टोम है, that may be considered as pogonophore, जिससे डेवलप हुए हैं एक लाइन पर प्रिमिटिव एकाइनोडर्म्स, देन दूसरे लाइन पर टीरोब्रैंक्स, तीसरे डायरेक्ट लाइन पर प्रिमिटिव सेसाइल गिल फीडर, ये जो, अ, lophophore जो सीलियरी फीडर जो फैला करके सेसाइल फॉर्म्स हैं, फिक्स फॉर्म्स हैं, तो ये, अ, खाना ढूंढ करके सीलियर, अ, वाटर करंट कर, से फूड को लेते हैं। ये, अ, अ, फेरिंजोट्रेमी से अंदर की तरफ ये डाइवर्ट हो जाते हैं टेंटाकल्स और गिल स्लिट्स की तरफ फेरिंग्स में, अ, स्लिट्स बनाते हैं और become, they become the gill feeder. और इन गिल फीडर प्रोटोएसीडियन से on one divergent line acorn worm या hemichordates डेवलप हुए हैं, दूसरी तरफ एसीडियंस डेवलप हुए हैं। इन एसीडियंस के जो लार्वल फॉर्म है मोस्ट प्रोबेबली इन लार्वल फॉर्म से एडल्ट फॉर्म्स मेटामॉर्फोसिस होते हैं तो डेवलप होते हैं tunicates and other, uh, Doliolum Salpa, Larvacea and Thaliacea, और तीसरी लाइन पर इनसे प्रिमिटिव वर्टिब्रेट्स और cephalochordates डेवलप हुए हैं। ये हम देखते हुए आ रहे हैं। So with this ends the affinities of Hemichordata. I think it must be clear now. These are certain short questions with their answers. In answers को आपको there are fair, uh, uh, fair space to develop them in, uh, long answers also. आप इसको short answer की तरह भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, इनको लॉन्ग आंसर्स में भी कंबाइन करके भी कर सकते हैं। So with this, uh, Hemichordata is completed. Uh, I think कि आपको हेल्प मिलेगा, काफी इंफॉर्मेशंस मिलेंगे। Do like, share and subscribe my channel. If you like it, hit the bell icon to get notification. अगले वीडियो में हम देखेंगे Urochordata के बारे में, जिसका डेवलपमेंट बहुत ही इंटरेस्टिंग है, कैसे रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस से ज्यादा डेवलप्ड लार्वा से कम डेवलप्ड एडल्ट बनता है। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स स्टूडेंट्स आप लोग जरूर देखा कीजिए। कुछ चीजें जो मुझे लगता है कि छूट गई या कुछ मैंने गलत बता दिया है, जैसे पिछले वीडियो में वेनेडियम को मैंने कुछ और आ, का बता दिया था शायद, आ, जो Hemichordata का जो ब्लड पिगमेंट है, तो इस तरह के कुछ कुछ vanadium is the blood pigment found in this Hemichordata as respiratory pigment. तो कुछ कुछ जो भी करेक्शंस मुझे करना uh, लगता है कि होना चाहिए वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालती हूँ। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार पढ़ा कीजिए आप लोग। So do like, share, subscribe my channel, spread my channel, hit the bell icon to get notifications. Thank you.